हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टू माई यूटूब चैनल दोस्तों आज के इस ब्लॉग के अंदर मैं आपको अपनी रूटीन दिखाऊँगा जो डिली रूटीन होती है तो इसमें सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि आज सुभा के पूर्ण 8 बज रहे और यह मे बिलाद ऐसी होताती थी सब्सक्राइब कभी 11 बजे कभी 12 बच जाता था तो यह इसलिए होता था कि कभी-कभी तो हम वीडियो देखते थे कि क्या चीज बनानी है क्या चीज सिखानी है या कभी-कभी ऐसे बस अपनी गेम खेलते हुए किसी की तरीके से एक मतलब आदत सब्सक्राइब करते हैं तो अब ही जो पुर्णी आठ है मेरे लिए बहुत ज़्यादा जल्दी है और आज से में रूटीनी स्टार्ट कर रहा हुँ तो कि आज थोड़ा घूमने चलेगे में अपने बाता के हाँ पर जाओंगा ठीके उनका जो काम ने थोड़ा हुँ समझ नहीं आता तो वह मुझे कॉल करते हैं और उससे पूस्ते हैं तो बस इसी तरीके से सुबात होती है दिनकी तो चलिए आप आगे आपको दिखाते हैं कि किस तरीके से हम क्या करेंगे आज चेंजिस करने के बार दोस्तों यहाँ पर मैं पानी को गुंगोना कर रहा हू हलका हलका गुंगोना पानी करूँगा और उसके बाद यह दो गुलास हैं ठ़िक है यह देख सकते हैं यह साइज साइज में दोस्तों एक में गरम पानी मैं और दूसरे में घरम पानी में दोस्तों मैं मिलावाँगा यह हरवर लाइफ का 터 fως यह एट तरीकी की मतलब चाई इतना बड़ा इस्पून होता है इसको बस सिंपल इसमें ऐसे डाल देना है और उसके बाद बस चम्मच से इसको गॉल को घुमा देना है यहाँ पर हमारी ट्यार हो जाएगी यह लेमन टी यह लेमन टी की तरह आप समझ दो इससे बहुत बढ़िया रहता है मले चाई पीने की तो देखिए यहाँ पर होड़ वाटर बिल्कुल मामली गरम ज्यादा गरम नहीं क्योंकि ज्यादा गरम से भी दिक्कत है बीपी में और यह हमारा एफ्रेस ड्रिंग जो भी आपको मैंने दिखाया है तो बस इसमें सबसे पहले हम होड़ वाटर को यानि गरम पानी को आरा के अंदर मतलब सुगर होती है तो किसी चीज की मतलब सीहत से कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती तो यही मैं रूटिन जो है अपनी बनाने वाला हूं फिर इसके बाद हम इसका शेक भी पिएंगे लेकिन उसको कपीना है उसका भी टाइमिंग होता है तो सबसे पहले हम इसको पी के थोड़ा सा वर्काउट अगरा भी करना जोरी होता है तो चलिए पहले हम इसको पी लेते हैं अराम से फिर इसके बाद हम चलेंगे अपने सीधा पापा की शॉप पर मैं आपको दिखाऊंगा उनका क्या काम है आप लिए सर्प्राइज भी है और आपको बहुत मजान तो दोस्तों मैं आ चुका हूँ अपने पापा की शॉप पर असल में शॉप मैं कहा रहा हूँ लेकि यह है गोदाम क्योंकि मेरे बापा को जो काम है बहुत रूट का आप पीछे देख सकते हूँ कि मैंगो है और पीछे जिते भी आप देख रहें मैंगो लगे हुए है औ अच्छी तरह से एक्स्प्लेंड करेंगे और कस्टूमर का भी टाइम है तो कहीं ना कहीं कश्टूमर भी आते रहेंगे तो अभी स्खाली है दोड़ा कस्टूमर नहीं है तो चलिए पापस से पूछे और वह बताएंगी एक एक चीज को दिखाएं वैससे तो मैं आपको कीनिये की आपए पपीता है आम है यहां भी आम है क्योंकि आम का सीजन ने तो च्रीं अखर्वूजा को और यह हमारा गयाना मैं इस के नाम है यह तर्व मोटो और प्रमेरे दिखाता हूं आप सब्सक्राइब काम हैं यह अपर जब तक पापा की यहां पर कस्टुमर है मैं आपको दिखाता हूं अपने भाईया के रिडी यह एंसरा तो इन्होंने लगा रखे देखे भिंडी अमिया सिमला मिर्च तोरी करेला टमाटर अध्रक। अपने आपे अपना जो काम है अपने रिस्सेदारी में जारतार फ्रूड और सब्जी का बहुत ज्यादा काम है तो यहां पर पानी चड़काव करें जिससे की मक्ही ज्यादा ना बैठें तो चलिए पापा के पास से कस्टुमरी चले के मैं पापा से पूछूँगा वह एक तो अब मैं पापा से बोलूँगा वह एक एक चीज को दिखाएं थोड़ा अगर कुछ हो सके वह भी समझा देंगे तो यहां पर तो बस मैं आपको दिखाने के लिए आया हूं तो देखिए रखाए आम यह कौन साम है यह सफैदा अंधरा का सफैदा यह तो आप देखिए उसका साइज देखिए अचाँ है कल तक सही हो जायागा मंनलगत कल यह बिक जायागा और इस यह पपीता करणाटक वाला हो यह देख सकते हैं अच्का इसमें भी uns 1080 अच्छा यह भी आम है देख सकते हूं अच्छा यह वाला सफैदा थोड़ा मतलब पका हुआ लग रहे हैं यह तयार हो चुगा है अच्छा यह टाइड है कल तक तक तयार हो जाएगा अच्छा मैं तो सोज़ागा ब्लॉक बनाऊंगा तो दसरी यहां पर खतम हो गई कि मैं थोड़ा लेट हो गया और सुबार यह चार बजे उड़ जाते सुबा और फटा-फट यह नमाज पट के आजाते हैं और तकरीबन छे-साथ बज़े के आसवास तो यहां यहां लेट हो जाता है यह खर्बूज़ा है यह वह बाईया की रेडी पर अलग था यह कूं सा ह अच्छा इसलिए मदूर तर्बूज़ा यह तर्बूज़ा है मक्षी तो देखो आप इस पर मख्यां कि नहीं है लेकिन ऐसा कुछ नहीं है को यह कारा टूट जाता है जैसे की मतलब समानवान लाने में तो उसका रस वगएरा निकलता तो इसलिए मक्षियां देखी इतनी बाइब इसलिए इनको सुभा सुभा उठकर आना होता है अच्छा मलब सुभाई माल बिखता है मतलब दिन में तो होता है अच्छा तो बाकि अब जो मतलब बचा है एक दुख्ये वो आएंगे ठीक है तो इस तरीके के देखिए छोटासा घुदा में अपने जैसा मैं तो यह तो अपने पापा का गुदाम मैंने दिखा दिया अभी थोड़ा माल कम है अभी जाता होगा तो भी आपको बहुताता हूँ जैसे कि अगर आपको किसी को भी कोई भी समान लेना होता है तो अभी तो आज फ्राइड है तो नेरे जो चाचा है सबसे बड़े वाले तो चुटी करते हैं आज की तो आपको यहां पर एक किलो दो किलो कोई भी समान लेना वो भी आपको मिल जाएगा अगर आप आसपास रहते हैं उत्तमनगर के और मैं आपको यहां का थोड़ा लोकेशन देता हूँ तो इस साइड में आप देखों मैंट्रो शेशन दिख रहा गोड़ा में ये ओटो रिक साया पे रिपेर वगारा होते हैं तो आप यहां पर आखे देख सकते हैं अल डाइप की यह फिक है यहां पर कोई नाम नहीं है तो आपको यहां पर अगरा नाम लेंगे तो आपको जारूकुल तो यह रहे कि दोस्तों यह जो रोड है यह जो रोड जिसको हम पीर बाबा का मजार वाला रोड भी गहते हैं क्योंकि यहां पर एक पीर बाबा का मजार है तो वह रोड भी है तो इसमें थोड़ा संदर आना आपको बस जाती दिखती होगी रोड़ पर और यहां पर जो है मामा का गोदाम है यहां भी फूरूट वगरा ही बेशते हैं आप देखेंगे तो यहां भी वही सफैदाम तो पी सीजन है तो वही चीज होगी और यह भाई को तो आप जानते ही तो आप देखेंगे अभी तो फूरूट यहां पर काफी जादा कम है वरना आपको मैं दिखाता है तो बहुत ही बड़ी बड़ी आते हैं जैसे अंगूर चीकुम केला ठीक है मनला हर तरीके कर फूरूट आता है सीजनेवल जो भी अबलेबल होता है वह यहां पर हमने मिल जाता है तो यह मैंने आपको थोड़ा सबस जलक दिखाईए बता नही इसे आप आऊगे तो प्रेमनगर कहते हैं मैट्रो से यहां पर पढ़ता है उत्तमनगर पश्चिम तो यह मैं ट्रो श्रेशन का नाम है डालमी रोड पर आप आएंगे तो यहां पर देखिए ढावा है बरावर में ढावे के सामने वाली घलिये पापागी जिसमें गाये ज करते हैं यह अपना सफैद आम यह अनार हो गया और यह चैरी है चैरी के डब्बें इसमें से चैरी को मतलब साफ करके निकाला जा रहा है जो भी खराब चैरी होगी उसको हटा देंगे तो आप देखें यहां पर दस्यारी आम लगे हुए है ठीके इस तरही है तो और करने चाहिक होगी है फुर्ट आते रहते हैं हिसनेवल और काफिवे अपर भी होता है कि दिए दिमांट होती है तो वो वर वह वह फ्रूट की लेके आते रहते हैं अच्छा माल्टा कहते हैं इसको मतलब यह उसी की कोपी है अच्छा तो यह इसका क्या वेट है क्या रेट चल रहा है इसका यह पंदरा सो रुपे का डबा इसमें कितना वेट है अच्छा पंदरा वीस किलों का करें पंदरा किलों माल तो इसी तरीके से पूरी-पूरी पेटी बेचीद आती है और जो लेडी वाले लेके जाते हैं तो फेरी में अपने हिसाफ से आप देख लेती है इसमें कुछ दागी माल भी निकलता है जो कि इंपोर्टेट में कम आचन एक रट के बेचा जाता है तो यहां पर देखिए है आलू उखारा तो यहां पर काफी जादा वराइटी देगने को मिली आलू उखारा का रेट का चरदा है अच्छा डाइस रुपे का डबबा है तकरीवन चार किलों माल अच्छा पेटी काफी चोटा साइज है 15 किलों अच्छा तो यहां पर आपको मैंने पूरा गोदाम दिखा दिया तीन गोदाम दिखा चुका हूं तो आपको जो भी चीज लेनी हो कभी भी आप आ सकते एड़स आपको पूरा मैंने दे दिया बाकि डिस्रिप्शन में भी मैं यह पूरा लिंक के साथ एड़स दे सकते हैं याद रखें सुबह आठ अवजे तक आएं तो आपको यहां पर हरेश्टी को अब मैं चुका हूं अपने घर पर और अब मैं यहां से जाओंगा कम से कम 3-4 किलो मिडर तक मैं हल्की सुलो सुलो रणिंग करूंगा उसके बाद मैं उहां का थोड़ा सा व्यू अग दोस्तों थोड़ा रहेश्टे करने के बाद अपना वही नाना दोना होगा फिर हम अपनी वीडियो पर लग जाएंगे तो इसी तरीकी की रूटीन अम परने को लेके चलनी है तकरीवन दो से धाई महीने अगर मैं इसी तरीकी से करता हो तो मेरा काफी जादा मतलब इंप् प्रोल में हो जाता है तो दो धाई महीने करेंगे तो यह जड़ से ही खतम हो जाएगा तो चलिए हम चलते रंणिंग पे और आपको थोड़ा वीव वहां का भी दिखाएंगे कि किस जगा पे हम रंणिंग करें मतलब तैलने के लिए जा रहें क्योंकि सुरू सुरू अलके हम इस्टार्ट करेंगी तो दोस्तों अब मैं हलका हलका वह पर हूं और तकरीवन को तोगलो में जाओंगा वर कीलूमेटर वापस आओंगा ने चारी सब् calorie मेरा ही ब्लबालो मीटर वख और जल्दी उठ जाऊंगा अल्द नहीं बाई नहीं हार एक चीज में टाइम से मैं वीडियो बना सकता हूं अपने आपको दिखाता हूं जहां चे रहा हूं तो दोस्तों अब तोम्स पीछे की साइड में यह सर्विस लाइन है और express line मैं तो पीशे आप देख सकते हैं इसको मैं आपको बैक पीसे की तरफ भी दिखा रेता हूं यह पूरी सर्विस लाइन है और मैं सिर्फ इसी लाइन पर चलूँगा और मैं उपर की पटर की तरफ चत्रहों क्यों गाड़ी आती जाती रहती है तो अपनी भी सेफटी रखनी है तो तक्रीब आते वक्त हम यहां पर देखेंगे नारियल भी पिएंगे यहां पर तो शुरूब सुबर सुबर नारियल पीना भी बढ़िया रहता है मैं इस टाइम अपनी सेहत के साथ बिलकुल भी मतलब मजाग नहीं कर सकता काफी टाइम से मैं सोच रहा हूं कि आज शुरू करूँग कल से सुरू करूँगा लेकिन दोस्तों ऐसा होता रहता है कि कभी मैं काम के वजए से सुरू कर रही नहीं पाता था कुछ भी कभी बुट्टिक का काम कभी किसी जीद का काम लेकिन अब जो है अपनी सेहत के साथ दोस्तों बिलकुल भी मजाग नहीं करना अब मेंको टाइम तक भी रहती है तो चलिए ऐसे दोस्तों हलके हलके आपको देख रहो होगा मैं हलके हलका चल रहा हूं जारा तेज में भागूंगा नहीं अभी पहला दिन है ना बोडीपेन होने लगेगी और वीडियो में बनानी पाऊगा तो चलिए इसी तरीखे से दोस्तों अपना आप देखें नहीं दिवार यह है एनस इटी की जो द्वार का में एनस इटी है यह उसकी दिवार हैं बाउंडरी पूरी चारो तरफ से आपको मैंने अपने घर से भी इसका नजारा दिखाया था गजो दोस्तो एसी कलते हैं वह अब हलकी हल्के चलते चलते भी मेरें को पसीने आने लगें जो की बहुत ही बढ़िया है क्योंकि हम एक में बैटके काम करते रहते हैं बसीन नहीं भी नहीं आ था वब बोटी इसको पसीना आना गभी जाना सज़ा वह दो समय कarf थोड़ा थोड़ा तेज चलाओं आप देख सकते हो थोड़ा वह थल का बूल का पसीना भी मेरे को आप चुगा है और मेरे पीछे देखिए मैं आपको बैक कैमरे से भाता हम यह है दीन द्याल उपाद्याय कॉलिज तो यहां पर काफी लोग आते हैं और यह सर्विस लाइन ह किसी पर बैट्रीक सा चलता है तो द्वार का मोर से सीधा यह बिल्कुल सीधी लाइन है कहीं भी नहीं मोड़ना होता इसके लिए तो यह आपाले घर के करीब देड़े के लिम्मिट को नहीं तो दोस्तों अब इतने घर की तरफ जा रहा हूं और गला काफी जादा ठूक च है इस से तकरीब न पूने आठ भुजे मैं सो पर उठाऊं और इस टाइम हो रहा है कम से कम पुने 11 हो रहा है तीन घंटे हो चुके है सब्सक्राइब मतलब 3.5 तीन घंटे हो चुके मुझे तो यह रेकिया मैं 2500 में पानी लिए यह तरीक है आता है और अब इसके अंदर मै यह बनाओंगा इसके अंदर प्रोटीन प्रोटल लेंगी एक चमच और बोला है कि तीर महीने के अंदर कोसिस है मेरी जैसे अभी करेंट में मेरा वेट है 87 और यही टाइट फोलो करके मैं देखता हूं कि मेरा तीर महीने बार वेट कितना होता है तो 87 मेरा वेट है तो मैं मेरा टार्गेट है कि कम से कम सतर किलो के आसपास तो हो जाए और यह है जो मैं बनाने जा रहा हूं तो यह कुल्फी वाला शेक है इससे डादूंगों में तीन चम्मच और उसके बाद दोस्तों यह है कि यह जो है यह मिल्क बेस्ट प्रोटीन है यानि दूर बताना जाए सुखा दूर वैसे दूर्थ तो मुझे मना है लेकिन यह ले सकता हूं तो यह मैं लूँआ एक चम्मच है और किसी में स्पून होता इसकी और अब उबर जो सिंपल अब मेरे जो डाइट प्लान है वो भी मैं आपको बता देता हूं काफी लोग पूसे कि सर आपके तबियत करने के लिए मैं अपने डाइट प्लान पूरा चेंज कर ला हूं जैसे कि आज दुपैर को मैं खाऊंगा सिर्फ एक या दो रोटी को खीरे साम को भी हलका खाना औ और दूसरी चीज़ मेरे को पानी दिन में पांट लिटर पीना ही पीना है तो यह पूरी डाइट फोलो करने के बाद अगर वैसे तो मुझे बोला गया कि अगर आप अच्छी तरीके से इसे फोलो करते हैं तो मतलब 10-15 दिन के अंदर ही एक से दो तलो विट कम हो जाएगा दोस्तों हमारे कॉलिंग का टाइम जब तक हो जाएगा दो बच्चे एंगे तो कॉलिंग टाइम स्टाफ हो जाएगा उसके बाद में अपनी वीडियो अगरा बनाता हूं तो डेली का यही रूटीन है और जल्दी पर सूने लगां तो फटा-फट जो है अपना जितना की क प्राम हो जाता है हम कर लेते हैं और ब्लॉग बनाने का मकसर भी यह था कि आप लोग भी देखवाई कि कैसी लाइफ रहती है इतनी वीजी लाइफ रहती है अब नेक्स्ट जो है मैं आने वाले ब्लॉग में मैंने परनीशन ले लिए क्योंकि पूछना पड़ता है ना एक कि मसीन दिखाई जाएगी जैक की काली मसीन मोटर इस्टीम प्रेस उनके बार हर एक इंफोर्मेशन में आपको इसी ब्लॉग में दूँगा अगर आप हमारे इस ब्लॉग के पहली बार आए और पहली बार देख रहे हो तो यह हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना साथ म सब्सक्राइब जब आप करोगे तो बैल आकनी प्रेस कर लेना इससे यह होगा कि जब भी मैं में मसीन वाली वीडियो डालूँगा तो आपके बाग वीडियो सबसे पहले पोच पाएगी और आप उससे अच्छी तादिवी से देख पाएंगे और धीरे-धीरे में इसमें